नमस्कार, स्वागत है आप सभी का वीडियो गुरु में। और आज वीडियो गुरु में हम लोग बात करने वाले हैं टाइम एंड वर्क की। तो अभी हम लोगों ने टाइम एंड वर्क का एक बेसिक कॉन्सेप्ट समझे, उन पे कुछ सवाल देखे, फिर एक और कॉन्सेप्ट समझा एमडीएच वाला। आज उस एमडीएच वाले कॉन्सेप्ट पर कुछ सवाल देखेंगे, उन्हें सॉल्व करेंगे। तो चलिए ज्यादा समय न लेते हुए सीधे स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं क्या सवाल है आपके लिए। तो सबसे पहला सवाल बेसिक सवाल है, कई बार एग्जामों में आया हुआ सवाल है, वैल्यूज यहाँ पे बदल बदल दी जाती हैं पर कॉन्सेप्ट वही रहता है। चलिए देखते हैं इस सवाल को कैसे किया जाएगा। यहाँ पे कहा जा रहा है if seven man working seven hours a day for each seven days produce seven unit of work. क्या कहा जा रहा है, सात आदमी, कितने आदमी, सात आदमी कितने घंटे काम करते हैं, सात घंटे काम करते हैं। कितने दिन तक काम करते हैं, सात दिनों तक काम करते हैं। सात आदमी सात दिनों तक सात घंटे काम करते हैं तो सात काम कर देते हैं, तो सात काम कर देते हैं। अब अगर पांच आदमी, पांच आदमी पांच दिन, ठीक है, पांच आदमी पांच दिन पांच घंटे काम करे तो कितना काम हो जाएगा। फॉर्मूला क्या लगाया है, M one D one H one upon W one equal to M two D two H two upon W two. सही है। अब हमें यहां पे इसे सॉल्व करना है तो देखिए एक सेवन से एक सेवन कैंसिल, डब्ल्यू इस तरफ आ गया तो ये 125 हो गया, फाइव का क्यूब 125, नीचे सात का स्क्वायर आ गया यानी 49, तो 125 upon 49, option second is the right answer. क्या हो जाएगा, 125 upon 49, option second is the right answer. चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल कह रहा है if 25 man can do a piece of work in 36 days working 10 hours a day. क्या क्वेश्चन में कहा गया, 25 आदमी कितने घंटे, 36 काम को, 36 दिन काम करते हैं, रोज 10 घंटे। यही कहा जा रहा है, 25 आदमी 36 घंटे काम, अ, 36 दिन काम करते हैं, रोज 10 घंटे काम करते हैं, तो कुछ काम पूरा हो जाता है। अब यही काम करने के लिए कितने आदमी लगाए जाएं ताकि 20 दिन में 6 घंटे रोज काम करके वही काम कंप्लीट हो जाए। तो देखिए आपको मैंने क्या बताया था कि ये कंडीशन है M one D one H one upon W one equal to M two D two H two upon W two. अब देखिए सेम वर्क की बात हो रही है, तो अगर सेम वर्क की बात हो रही है तो डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू दोनों बराबर हो जाएगा और कैंसिल हो जाएगा। यानी इस केस में हम क्या ले सकते हैं, M one D one H one equal to M two D two H two. क्यों, दोनों जगह वर्क बराबर है। तो अगर यही कॉन्सेप्ट चलाते हैं तो ये क्या हो जाएगा, 25 इंटू थर्टी सिक्स इंटू टेन बराबर हो जाना चाहिए एम इंटू ट्वेंटी इंटू सिक्स।
अब देखिए क्या किया आपने, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल कर दिया। टू इंटू सिक्स ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स होता है, तो बारह से सीधे सीधे छत्तीस को काट दिया हमने तीन बार। तो डी की वैल्यू यहां से हमारी एम की वैल्यू कितनी आ गई, सेवेंटी फाइव आ गई। हमारे पास वैल्यू आ गई सेवेंटी फाइव। अब कई बार क्या होता है, हम लोगों की आदत होती है कि हम निकालते हैं कितने और आदमी, तो हमारा लॉजिक क्या चला था, seventy five minus twenty five answer हो गया पचास, और पचास पहला आंसर आया टिक लगा दिए, पर अगर ऐसा लगाया तो आंसर हो जाएगा गलत। ये पचास क्या है, ये पचास बता रहा है हमें और कितने आदमी चाहिए, पर इस समय हमसे पूछा how many men are required, how many more men are required. अगर यहां पे पूछा जाता, क्या पूछा जाता, कितने और पुरुषों की आवश्यकता होगी, तो और अगर लग जाता तब हमारा आंसर हो जाता पचास। लेकिन अभी यहाँ पे क्या है, सिंपली नंबर ऑफ मेंस पूछा है, तो एम की वैल्यू सेवेंटी फाइव हो गई। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल कह रहा है if ten men complete half work in twelve days. अब देखिए यहां पे अगर मैं बेसिक से जाता तो मेरा लॉजिक क्या कहता है, दस आदमी आधा काम करते हैं तो वन बाय टू वर्क करते हैं, दस आदमी हाफ वर्क यानी वन बाय टू वर्क करते हैं इन ट्वेल्व डेज, कितने दिनों में, बारह दिनों में। Working eight hours a day, कितने घंटे काम करके, eight hours a day. Clear? In how many days sixteen men, कितने दिनों में सोलह आदमी डी डेज में मान लीजिए काम कंप्लीट करेंगे जब वो रोज छह घंटे काम करते हैं। अब पूरा काम करते हैं तो वन। अब देखिए इस तरीके के सवालों में जल्दी अप्रोच लगाने के लिए हम क्या करते हैं, हम जब जैसे बोला गया आधा काम, आधा काम बोला गया तो मैंने क्या सोचा कि वर्क को दो मान लूं, वर्क को दो मान लूं। क्यों? क्योंकि आधा काम बोला गया, आधा काम बोला गया तो दो का आधा मेरे को पता है इजिली एक हो जाएगा, तो मैंने टोटल वर्क को दो मान लिया, एक मान लिया। आप कैलकुलेशन करके देखेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पे एक बटे दो होता, ये दो यहां से हटके ऊपर जाता और इस दो को अगर मैं नीचे ले जाऊं तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो बात राउंड ऑफ होकर वही आ जाती है, इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आप सीधे सीधे वर्क को क्या ले ले, दो ले ले। जैसे ही फ्रैक्शन में कभी वर्क बोला जाए तो आप टोटल वर्क में जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट है यानी जो हर वाला पार्ट है वो ले ले। जैसे यहां पे हाफ बोला गया तो आपने वर्क को क्या मान लिया, दो, ताकि कैलकुलेशन हमारी आसान हो जाए। क्लियर है? चलिए अब मैंने इसे सॉल्व करने का प्रयास किया तो आप देखिए यहां पे क्या हो जाएगा, एट से सिक्सटीन चला जाएगा दो बार, दो से दो कैंसिल, सिक्स से ट्वेल्व चला जाएगा दो बार, डी की वैल्यू आपकी आ जाएगी ट्वेंटी। डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, ऑप्शन सेकंड ट्वेंटी। क्लियर? चलिए इसी बात पे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं अगला सवाल क्या है। अगला सवाल कह रहा है work done by x plus five man in x plus five day X plus five man के द्वारा x प्लस फाइव डेज में जो काम किया जा रहा है, अब देखो यहाँ पे आवर नहीं दिया गया। हमें क्या पता है, अगर आवर और वर्क नहीं दिया गया है तो हम सीधे दोनों को इक्वल मान लेते हैं और m1 d1 equal to m2 d2 कर लेते हैं। हम क्या कहते हैं, m1 d1 equal to m2 d2। अब काम बराबर है तो वर्क कैंसिल, आवर दिया नहीं गया तो उसको भी हमने बराबर मान लिया, वो भी कैंसिल आउट हो गया। ठीक है, इक्वल टू क्या हो गया, work done by x minus five man, कितने आदमी के द्वारा, x minus five man in x plus twenty days, in x plus twenty days. Clear है? अब ये कंडीशन है, देन वैल्यू ऑफ x। अब देखो दो तरीके, या तो वैल्यू उठा उठा के पुट कर लो, वैल्यू उठा उठा के पुट कर लीजिए, आंसर वही आ जाएगा, या फिर आप सॉल्व करके देखिए। तो पहले हम लोग सॉल्व करके देखते हैं। यहाँ पर आप देखिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, x square plus ten x plus twenty five. क्या किया, एक्स स्क्वायर फाइव एक्स और फाइव एक्स, टेन एक्स हो गया और plus twenty five equal to यहाँ पे किया तो एक्स स्क्वायर प्लस का फिफ्टीन एक्स, कैसे, ये प्लस का बीस एक्स, ये माइनस का पांच एक्स, बचेगा प्लस का पंद्रह एक्स, माइनस का हंड्रेड, माइनस का हंड्रेड। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, ये इधर आ गया तो ये आपका हो गया 125 इक्वल टू ये आपका कितना हो जाएगा फाइव एक्स, एक्स की वैल्यू यहां से आपकी आ गई ट्वेंटी फाइव, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेंटी फाइव। क्लियर है? तो आप ऑप्शन से उठा के देखिए, twenty five plus five thirty into thirty हो जाएगा। ठीक है, और यहां पे अगर हम करेंगे तो पच्चीस माइनस पांच बीस और पच्चीस प्लस बीस पैंतालीस। आप देखिए दोनों ही कंडीशन पे आपका 900 और 900 आएगा, इक्वल बैठ जाएगा। क्लियर है? बाकी फिर आप ऑप्शन से उठा के रख सकते थे। ऑप्शन से उठा के कैसे करते कि आपको पता है x plus five into x plus five बराबर कितना हो जाएगा, x minus five into x plus twenty. पहला पंद्रह उठा के रखा, पंद्रह उठा के रखा तो यहां पे आ रहा है बीस इंटू बीस, यहां पे पंद्रह रखा तो दस इंटू आपका थर्टी फाइव, नहीं इक्वल हो रहा, यानी ये ऑप्शन नहीं है। फिर ट्वेंटी फाइव रखोगे तो अभी आपने देखा ट्वेंटी फाइव रखोगे तो यहां पे क्या हो जाएगा तीस इंटू तीस, और यहां आपका आ रहा था बीस इंटू पैंतालीस, ये इक्वल हो रहा है, यही आंसर होगा। आप बाकी रख के भी देखते तो क्या हो जाता थर्टी फाइव इंटू थर्टी फाइव, और इधर रखते तो कितना हो जाता थर्टी इंटू फिफ्टी फाइव, इक्वल नहीं हो रहा है, सात का मल्टीपल ही नहीं दिख रहा। थर्टी फाइव रखते तो क्या हो जाता चालीस इंटू चालीस, चालीस माइनस पांच आपका पैंतीस माइनस पांच हो जाता तीस, और पैंतीस प्लस बीस हो जाता पचपन।
पैंतीस प्लस, यहाँ पे कुछ गड़बड़ कर दी थी क्या, कितना था, तीस था ना, तो यहाँ पे आपका पचास आता और यहाँ पे पचपन। देखो कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही, कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही सिवाय इसके, तो आंसर यही है। तो एक तरीका है आप ऑप्शंस के थ्रू चले जाएं, दूसरा तरीका है पूरा सॉल्व करके देख लें। अगला, अगला सवाल कह रहा है सेम वैसे ही सवाल, थोड़ा सा इसमें ट्विस्ट दे दिया, यहाँ पे वर्क इक्वल ना कह के रेशियो में दे दिया। अब वर्क इक्वल ना दे के रेशियो में बोला गया है तो आप क्या कर सकते हो, जो वर्क की वैल्यू है वहां पे उठा के ये रेशियो रख दीजिए। मतलब आप इसे ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, x minus one, if the ratio of the work done by x minus one man into x plus one days equal to work done by x plus two man in x minus one days. अच्छा, अब ये जो रेशियो है वो नौ बटे दस है, तो इसका मतलब ये काम नौ और ये काम दस, ठीक है। रेशियो नौ बटे दस दिया ना, तो हमने क्या माना, पहले वाले का नौ दिया है तो पहले वाले का वर्क नौ, दूसरे वाले का दस दिया तो दूसरे वाले का वर्क दस। अब आप देखिए x माइनस वन से x minus one cancel out हो गया, दस इधर मल्टीप्लाई हुआ तो टेन एक्स प्लस टेन बराबर हो जाएगा नाइन एक्स प्लस एटीन। ये नाइन एक्स इधर आया तो x की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, एट। अट्ठारह में से दस माइनस हो जाएगा ना, eighteen minus a, ten, eight answer आ गया। तो option third eight is the right answer. आप देखिए अगर आप रेशियो भी बनाते तो ये आपका रेशियो कुछ इसी प्रकार से बनता, x minus one into x plus one upon x plus two into x minus one, और रेशियो नौ बटे दस दिया गया। आप चाहे तो इससे भी सॉल्व कर सकते हैं, बात वही आ जाएगी, ten x plus ten equal to nine x plus eighteen, x की वैल्यू। आप चाहे वर्क की वैल्यू निकालकर उसका रेशियो में पुट कर ले, या फिर आप डायरेक्टली वहां पे जैसा हम लोग फॉर्मूला बनाते हैं M one D one H one, यहाँ पे जो भी वर्क का रेशियो दिया है उसे एज इट इज वर्क मान के आप पुट कर दीजिए, तब भी आंसर वही आएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कह रहा है, a certain number of person were assigned to complete a piece of work in 55 days. हमें नहीं पता कितने लोग लगे थे काम करने, हमने माना एक्स लोग लगे थे तो काम 55 दिन में हो जा रहा था। एक्स लोग लगे थे तो काम 55 दिन में हो जा रहा था। If there were 6 person more, यदि इनमें कितने व्यक्ति और आ जाते, 6 व्यक्ति और होते, 6 व्यक्ति और होते, यानी अब कंडीशन क्या है, एक्स के साथ 6 लोग और होते।
तो क्या हो जाता? तो कार्य 11 दिन कम में समाप्त हो जाता। अब 11 दिन कम में समाप्त हो सकता था का मतलब पहले 55 दिन में हो रहा था, अब 11 दिन कम लग रहे हैं तो 55 में से 11 दिन हटा दो, यानी काम कितने दिन में कंप्लीट हो जाएगा? 44 डेज में। तो इंटू फोर्टी फोर। अब पांच से आपने ग्यारह से से डिवाइड किया पांच बार, ग्यारह से से डिवाइड किया चार बार, तो अब आपकी वैल्यू क्या हो गई? Five x equal to four x plus twenty four. Five x plus five x की value four x plus twenty four, ये इधर आ जाएगा तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई? ट्वेंटी फोर। ठीक है, अब क्या पूछा गया है? मूल रूप से कितने व्यक्ति थे, ओरिजिनली कितने लोग थे? तो 24 लोग थे, यही तो माना था। स्टार्टिंग में कितने लोग माने थे हमने? एक्स, तो अब कितने हो गए थे? एक्स प्लस सिक्स, क्योंकि छह लोग बढ़ गए थे। क्लियर? आसान सवाल था। एक ही साथ बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल बहुत ही बढ़िया सवाल है, ये एक नॉच ऊपर का सवाल है। ये एग्जाम में जब आता है तो मेंस में आता है और बढ़िया आपका आता है सवाल। अगर अब इस सवाल को हम सॉल्व करने की अप्रोच देखें तो क्या होगी, पहले सवाल को पढ़ लेते हैं। सवाल में को अगर हम पढ़ लें तो यहाँ पे कहा गया कुछ दिनों में एक काम को पूरा करने के लिए स, आ, कितने आदमी लगाए गए? डेढ़ सौ श्रमिक लगाए गए। क्वेश्चन में क्या कह रहा है? 150 workers are engaged to finish finish a piece of work in certain number of days. हमें नहीं पता कितने दिन में काम हो रहा था, हमने मान लिया एक्स डेज में काम हो रहा था। कितने दिन में काम हो रहा था? एक्स डेज में। Four workers drops on second day, four workers dropped on third day and so on. क्या कह रहे हैं? चार श्रमिक दूसरे दिन काम छोड़कर चले गए, चार और श्रमिक तीसरे दिन काम छोड़कर चले गए और इसी प्रकार आगे भी जाते रहे। तो हमें क्या पता चला, काम शुरू हुआ था पहले डेढ़ सौ लोगों के साथ, अगले दिन 146 लोगों ने काम किया, उसके अगले दिन 142 लोगों ने काम किया, उसके अगले दिन 138 लोगों ने काम किया। ठीक, it takes eight day more days to finish the work. तो अगर पहले एक्स लोग काम कर रहे थे, डेढ़ सौ आदमी अगर एक्स दिन काम करते, पहले डेढ़ सौ आदमी अगर एक्स दिन काम करते तो काम पूरा हो जा रहा था। अब क्या कहा जा रहा है कि अगर आदमी 150, 146 इस तरीके से काम करते हैं तो दिन लगते हैं एक्स प्लस एट। अच्छा, अगर मैं इस सीरीज को देखूं यहां पे ध्यान से, तो ये सीरीज आपको एपी के फॉर्मेट पे दिखेगी, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के फॉर्म में दिखेगी। हम लोगों ने पढ़ा है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। अब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन क्या कहता है? अर्थमेटिक प्रोग्रेशन कहता है कि सम जो है, सम ऑफ टर्म्स बराबर हो जाता है किसके, n by two Two A plus N minus one into D. जहां पे एन क्या है, जो आपका एन टाइम्स यानी जितनी बार सीरीज चल रही है, ए क्या है पहला टर्म, डी क्या है डिफरेंस जिससे सीरीज में बदलाव आ रहा है। तो अब देखो ये सम क्या है, आपको पता है पहले 150 आदमी ने काम किया, कितने दिन तक, एक्स दिन तक, यानी ये टोटल वर्क हो गया। अब क्या है, इसी के इक्वल में वहां पर काम होना चाहिए दूसरे केस में, यानी अगर आपका टोटल वर्क है तो दूसरे केस का जो सम है वो इसके बराबर होना चाहिए। अब इसके बराबर होना चाहिए तो आपने क्या लगाया, n, uh, x plus eight, N by two की जगह x plus eight by two. क्यों? क्योंकि आपको पता है इससे आठ दिन ज्यादा लग रहे हैं, ठीक है। ब्रैकेट में two into one fifty, two into one fifty क्यों किया? क्योंकि हमें पता है कि क्या हो जाएगा, 150 से ये सीरीज शुरू होगी, प्लस एन माइनस वन। अब एन माइनस वन की जगह हम क्या रख सकते हैं, x plus eight N minus one, यानी इसकी वैल्यू हो जाएगी x plus seven, x plus seven और इंटू माइनस फोर, क्योंकि हर बार चार आदमी जा रहे हैं तो माइनस क्यों लगा, क्योंकि चार आदमी की कमी आ रही है। अब आप चाहें तो दो कॉमन लेके इसे खत्म कर सकते हैं। यहां पे आपकी वैल्यू क्या हो जाएगी, 150 x equal to x plus eight, bracket में ये आपका दो कैंसिल आउट हो जाएगा तो यहां पे बचेगा 150 प्लस दो माइनस का यहां पे आपने कर दिया माइनस। अब अगर इससे दो से डिवाइड कर देते तो ये दो बार माइनस दो का अंदर मल्टीप्लाई किया तो माइनस टू एक्स और माइनस का फोर्टीन, ठीक है। अब देखिए x प्लस एट का अगर मैं अंदर मल्टीप्लाई कर दूं, x प्लस एट का अगर मैं अंदर मल्टीप्लाई कर दूं तो वैल्यू क्या हो जाएगी, one fifty x equal to one fifty x minus का टू एक्स स्क्वायर माइनस का फोर्टीन एक्स, ठीक है। तो अब आगे देखिए प्लस आठ इंटू डेढ़ सौ बारह सौ प्लस बारह सौ, ठीक है। फिर और यहां पे कितना हो जाएगा, माइनस का सिक्सटीन एक्स और, अ, यहाँ पे eight into fourteen, fourteen eight जा कितना हो जाता है, वन एक सौ बारह माइनस का एक सौ बारह। ये कंडीशन आ गई आपकी। अब देखिए 150 से 150 कैंसिल, यहाँ पे अब इक्वेशन क्या हो जाएगी, इस तरफ आ जाएगा तो ये टू एक्स स्क्वायर पॉजिटिव का हो जाएगा, minus fourteen minus sixteen negative का है, उस तरफ जाएगा तो पॉजिटिव का हो जाएगा तो प्लस का थर्टी एक्स। ये यहाँ पे कितना है, पॉजिटिव का है, 112 इसमें से माइनस कर दूंगा तो मेरे पास कितना बचेगा, 1088 बचेगा, 1088 बचेगा, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे ये पॉजिटिव है, इक्वल टू जीरो। अब अगर मैं पूरी इक्वेशन को दो से डिवाइड कर दूं, दो से पूरी इक्वेशन डिवाइड कर दूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह एक्स, आ, माइनस का फाइव फोर फोर। अब फाइव फोर फोर किससे डिवाइड हो रहा है? आठ से डिवाइड हो रहा है। अगर मैं इसे आठ से डिवाइड करूं, फाइव फोर्टी फोर के फैक्टर्स देखते हैं अपन, तो आठ हो गया एक, तो आठ से कितनी बार चला जाएगा? फाइव फोर्टी फोर एट से जाएगा तो सिक्स फाइव एट सिक्स फोर्टी एट, कितना बचा? फिर छह बचा सिक्सटी फोर, सॉरी सिक्सटी एट। अब सिक्सटी एट का मतलब क्या हो जाता है? चार इंटू सत्रह। तो आपको पता चला आठ इंटू चार बत्तीस, तो आप इसे क्या लिख सकते हो? एक्स स्क्वायर प्लस बत्तीस एक्स माइनस सत्रह एक्स माइनस का one five four four equal to zero. जब आप इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे, एक्स की दो वैल्यू आएगी, एक माइनस बत्तीस और एक सत्रह, एक माइनस बत्तीस और एक सत्रह। अब आपको पता है आदमियों की संख्या नेगेटिव नहीं हो सकती, यानी सत्रह होगी, सॉरी दिनों की संख्या नेगेटिव नहीं हो सकती, यानी सत्रह होगी। बताइए कितने दिनों में काम पूरा हुआ? तो काम कितने दिनों में पूरा हुआ? सत्रह प्लस आठ, पच्चीस दिनों में पूरा हुआ। काम हो किस हिसाब से रहा है? आदमियों के जाने के हिसाब से हो रहा है, यानी एक्स हमने माना था जब एक्चुअली होना चाहिए था, पर वो कितने दिन में रहा था? एक्स प्लस एट डेज में हो रहा था, तो सत्रह आया था, आठ ऐड कर दिया, पच्चीस आंसर आ गया। Option second is the right answer. अब देखिए ये बहुत कैलकुलेटिव हो गया, ये आपका बहुत कैलकुलेटिव हो गया। अब आप यहां पे क्या कर सकते थे, एक सौ पचास x equal to x plus eight divide by two, यहां पे आपने रखा two into one fifty plus x plus seven into minus four. यहां पे आप क्या करें, वैल्यूज उठा के पुट कर लो। आपके सॉल्व करने से आसान आपको ऑप्शंस के थ्रू रखकर सॉल्व करना होगा और वहां से आपका आंसर बड़ी जल्दी आ जाएगा। चलिए इस सवाल को देखें तो यहां पे क्या कहा जा रहा है, a wall of hundred metre can be built by seven man और टेन वुमेन। क्या कहा जा रहा है, एक वॉल है जो सौ मीटर की है, वो सात आदमी या दस औरतें बना सकती हैं, तो सेवन मैन की value equal to ten women हो गई। कितने दिनों में? टेन डेज में। यानी सात आदमी दस दिन, दस औरतें दस दिन, वो कोई अलग बात है, मतलब आप वो हम्म, क्या कहते हैं इक्वेट करके भी सॉल्व करेंगे, बात वही रहेगी कि seven man equal to ten women है। क्यों? क्योंकि और लगा हुआ है। How many days will fourteen man end. अब आपसे क्या कह रहे हैं, कितने दिन में चौदह आदमी और बीस औरतें। तो आप क्या कर सकते हैं, या तो औरतों के फॉर्मेट पे पूरी इक्वेशन ले लो या आदमियों के फॉर्मेट पे। पहले हम लोग आदमियों के फॉर्मेट पे लेते हैं, ठीक है। तो हमें पता है दस औरतें सात आदमियों के बराबर, इंटू दो इधर कर दो, इंटू दो इधर कर दो, तो यहां से हम क्या कह सकते हैं, फोर्टीन मैन बराबर हो जाएंगे ट्वेंटी वुमेन की। तो अब यहां पे ट्वेंटी वुमेन की जगह मैं क्या रख सकता हूं, फोर्टीन मैन। तो अब इसका मतलब क्या हो गया, fourteen man plus fourteen man, 28 मैन। ठीक है, अब पहला स्टेटमेंट क्या था कि सात आदमी यानी सेवन मैन, या अब मैन में इक्वेशन रखें तो मैन लिखने की जरूरत है नहीं, सेवन मैन दस दिन में सौ मीटर की दीवार बनाते हैं। अब कितने आदमी हो गए? अट्ठाईस। तो अट्ठाईस आदमी कितने दिनों में छह सौ मीटर की दीवार बनाएँगे? तो आपने देखा दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, सात से ये चला गया चार बार, चार से ये चला गया दो बार, दो से सॉरी ये चला गया दो बार, दो से ये चला गया तीन बार, दो से ये चला गया पांच बार। तो डी की वैल्यू आपकी आ गई five into three fifty. D की वैल्यू कितनी आ गई? Five into three fifty. Basic formula condition. क्या कंडीशन लगाई? जब भी और के साथ कोई चीज आती है, जैसे सेवन मैन और टेन वुमेन, सेवन मैन और टेन वुमेन, तो इसका मतलब क्या हो जाता है? इन दोनों की वैल्यू बराबर है, इन दोनों की वर्क एफिशिएंसी बराबर है। अब अगर मैं इसे वुमेन में करता तो क्या कहता, मेरे पास क्या कंडीशन आ रही, fourteen man equal to twenty women. तो अब यहां पे क्या कहा जा रहा है, fourteen man plus twenty women. तो मैं क्या करता, इस चौदह आदमी की जगह बीस औरतें लिख लेता, यानी ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी, इस फोर्टीन की जगह ट्वेंटी, ये ट्वेंटी यानी फोर्टी वुमेन है। तो जब दस औरतें दस दिन काम करती थी तो सौ काम सौ मीटर की बनती थी। अब कितनी औरतें हैं? अब चालीस औरतें हैं। कितने दिन काम करें ताकि छह सौ मीटर कंप्लीट हो जाए? एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो कैंसिल, ये जीरो ये जीरो, चार से पंद्रह बार डी की वैल्यू आ गई फिफ्टी। तो आप चाहे मैन ले लो चाहे वुमेन ले लो, केस वही रहेगा और आंसर वही आएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल कह रहा है fifteen man working eight hours daily complete a work in twenty one days. क्या कह रहा है, पंद्रह आदमी आठ घंटे रोज काम करके इक्कीस दिन में कोई काम कंप्लीट करते हैं। If work done by three women is equal to two men, यहां पे क्या कहा जा रहा है, तीन औरतों का काम दो आदमियों के काम के बराबर है। In how many days twenty one women working six hours. अब देखिए यहां पे हमारे पास मैन में कंडीशन है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस इक्कीस वुमेन को बदलना पड़ेगा मैन में। तो हमें क्या पता है, तीन वुमेन बराबर होता है टू मैन की, तो इंटू सेवन कर दूंगा तो इक्कीस वुमेन आ जाएगा, कितने के बराबर हो जाएगा, फोर्टीन मैन के। तो हमें क्या पता चला, फोर्टीन मैन अगर काम कर रहे हैं छह दिन, तो काम कितने दिन में पूरा हो जाएगा। क्लियर है? अब देखिए यहां पे आपने डिवाइड करने का प्रयास किया तो सेवन से चला गया टू टाइम्स, थ्री, थ्री से ये चला गया टू टाइम्स, दो और दो चार दो, तो डी की वैल्यू आपकी कितनी आ गई थर्टी। डी की वैल्यू कितनी आ गई thirty. Option second, option third is the right answer. Fifteen into two thirty. तो इसी तरीके के आपके सवाल बनते हैं। यहाँ पे क्या है, मैन पावर आपकी इक्वल करते हैं तो एफिशिएंसी को हम इक्वल कर लेते हैं, वहाँ से किसी एक फॉर्मेट में कन्वर्जन करते हैं, चाहे मैन में कन्वर्ट कर ले चाहे वुमेन में कन्वर्ट कर ले, और सॉल्व करते हैं, आंसर आ जाता है। चलिए देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल क्या कह रहा है? अगला सवाल भी बहुत प्यारा सा सवाल है। यहाँ पे कहा जा रहा है थ्री मैन और फोर वुमेन, तीन आदमी या चार औरतें, can do a piece of work in forty three days. तो आपको क्या पता चला है, तीन आदमी या चार औरतें किसी काम को 43 डेज में करती हैं। In how many days seven men and five women. तो अभी मैंने आपसे क्या कहा, आपको किसी एक में कन्वर्ट करना होता है। मान लीजिए मैंने मैन में कन्वर्ट किया तो मैं क्या कह सकता हूं, one women equal to three by four man, one women equal to three by four man, यानी यहां पे आपकी वैल्यू सेवन आएगी और यहां से पांच इंटू तीन बटे चार, एलसीएम चार आ गया, ये इधर चला गया, ये कितना हो गया ट्वेंटी एट प्लस फिफ्टीन, यानी वैल्यू हो गई फोर्टी थ्री बाय फोर। तो अब आपको क्या पता था, तीन आदमी फोर्टी थ्री डेज में कोई काम करते हैं, तीन आदमी फोर्टी थ्री डेज में कोई काम करते हैं। अगर फोर्टी थ्री बाय फोर आदमी यही काम करे तो काम कितने दिन में पूरा हो जाएगा। तो आपने देखा 43 से 43 कैंसिल, 4 इधर आ गया, डी की वैल्यू आ गई 12, डी की वैल्यू कितनी आ गई 12, यानी option one is the right answer. D की वैल्यू 12 आ गई, यानी option one is the right answer. चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपसे क्या कह रहा है कि वन मैन और टू बॉयज और three girls can do a piece of work in 88 days. देखिए आपके पास इस तरीके का डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन में सवाल आता है जहां पे man women boys, boys man girls कुछ भी हो सकता है, यानी तीन लोगों का कनेक्शन में कोई भी सवाल आता है यूजुअली, तो वो क्या करते हैं हम लोग, one man equal to two boys equal to three girls. हम इन तीनों को इक्वल लेके चलते हैं। तो हम यहां से क्या कह सकते हैं कि one boy equal to one by two man, one girl equal to one by three man, या फिर आ, अगर मैं इसे कंपेयर करना चाहूं तो वन गर्ल हम मैं ये भी लिख सकता हूं two by three man, two by three boys, या one one boy equal to three by two girls. किसी भी तरीके से हम रेशियो ले लेते हैं, लेकिन इसमें हम उसी को प्रेफर करते हैं जहां पे हमारी वैल्यूज इजीली कन्वर्टेबल हो। तो यूजुअली जो व्यक्ति एक वाला है उसी फॉर्मेट पर लेते हैं, ताकि जैसे one man equal to two boys equal to three girls है, तो मैं यहाँ पे क्या कह सकता हूँ, one boy equal to one by two man, easy हो गया ना। One girl equal to one by three मैन सीधे सीधे नीचे आ जाएगा तो कन्वर्जन आसान हो जाएगा। In how many days one man one boy one girl can complete. आपसे क्या कह रहे हैं, एक आदमी, एक लड़का और एक लड़की मिलकर इस काम को कितने दिन में करेंगे। ये वन, ये वन बाय टू, ये वन बाय थ्री, एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे आपका आ जाएगा छह, छह प्लस तीन प्लस दो यानी ग्यारह बट्टे छह हो जाएगा, ग्यारह बट्टे छह। तो आपको पता है एक आदमी इस काम को 88 डेज में करता था, तो ग्यारह बट्टे छह आदमी इसी काम को कितने दिन में करेंगे। 11 से 88 चला जाएगा 8 बार, सिक्स एट जा फोर्टी एट, यानी दिनों की संख्या आपकी आ गई 48। Option third is the right answer. दिनों की संख्या क्या आ गई 48, यानी कि option third is the right answer. ये बहुत प्यारा सा सवाल है। आप देखेंगे कई बार यहाँ पे आपका एक आदमी, दो लड़के और तीन लड़कियां या वन टू थ्री के फॉर्मेट पर ही चलता है। अगर वन टू थ्री के फॉर्मेट पे चलता है तो आप याद रखिए जो भी एक के केस में होगा उसका अगर आप कन्वर्ट करोगे तो ग्यारह बटे छह ही आएगा हमेशा। अगर एक दो तीन के फॉर्मेट पे दे रखा है तो इसमें यहाँ पे एक आदमी की वैल्यू हमेशा अगर आप लेकर चल रहे हो, जो भी अगर यहाँ पे एक आदमी की जगह एक औरत होती तो आप कन्वर्ट कर लेते तो वो आपका ग्यारह बटे छह के फॉर्म में आ जाता, ठीक है। तो वो एक इजी कन्वर्जन रहता है। चलिए तो आज के सेशन को बस यहीं करते हैं समाप्त। उम्मीद करते हैं आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर आज का सेशन पसंद आया है तो वीडियो गुरु के बारे में जरूर बताएं अपने दोस्तों को, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग हमारे साथ जुड़ सके। पर अभी के लिए हमें दीजिए इजाजत। Thank you everyone, have a great day and enjoy yourself.